हेलो दोस्तों, कैसे आप? आज हम स्टैंडर्ड एट Civics का चैप्टर नंबर वन का Lecture number 2 स्टार्ट करने वाले हैं। तो Lecture number 2 स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर जिसका नाम है Introduction to the parliamentary system, उसका Lecture number 1 मैंने पहले ही अच्छे तरीके से एकदम डिटेल वे में एक्सप्लेन करके, अ, अपलोड पहले ही कर दिया। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले आप जाके वो वीडियो देख लो, क्योंकि वो वीडियो इस लेक्चर से पूरा इंटरकनेक्टेड है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो शायद ये लेक्चर आपको थोड़ा कम समझेगा। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर में हमने अपना इंट्रोडक्शन देखा था, पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या होता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम के साथ साथ हमने थोड़ा बहुत प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में भी बात की थी कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम क्या होता है और वो अमेरिकन्स फॉलो करते हैं, हम इंडियंस तो पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो करते हैं। और हम ये पार्लियामेंट्री सिस्टम किससे, अ, प्रेरणा लेके फॉलो करते हैं, वो हम ब्रिटिशर्स से प्रेरणा लेके फॉलो करते हैं, क्योंकि जब वो हमारे यहाँ रूल करने आए थे वो भी यही पार्लियामेंट्री सिस्टम से रूल करते थे और ये बहुत इफेक्टिव तरीके से ये पूरे, अ, अ, कंट्री पे रूल कर पाते थे। इसीलिए जब हमें आज़ादी मिली तो हमने भी इसी रूल को अडॉप्ट कर लिया। ठीक है, फिर हमने यहाँ पे बेसिक इंट्रोडक्शन देखा कि पार्लियामेंट्री सिस्टम, अ, में जो लेजिस्लेचर है वो क्या करता है, फिर एग्जीक्यूटिव क्या होते हैं, रो-, लोकसभा राज्यसभा क्या होता है, अ, लेजिस्लेचर का काम क्या है, एग्जीक्यूटिव का काम क्या है, वो दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक कैसे है, कैसे हमारा जुडिशरी सिस्टम यानी कि हमारा कोर्ट कचहरी वाला सिस्टम कैसे लोगों को, उम, जस्टिस प्रोवाइड करता है, ये सब हमने पिछले लेक्चर में देखा था। फिर यहाँ पे हमने ये भी देखा था कि, अ, जो लेजिस्लेचर होता है वो पूरी तरीके से डिपेंड होता है एग्जीक्यूटिव पे। अगर एग्जीक्यूटिव को अपने लेजिस्लेचर पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो वो एक नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट पास करके उन लेजिस-, अ, उस लेजिस्लेचर को निकाल सकते हैं, यानी कि वो सरकार गिरा सकता है। जो एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स होते हैं वो सरकार गिरा भी सकते हैं अगर उन्हें अपने लेजिस्लेचर पे भरोसा नहीं रहा तो। तो अभी मैंने आपको बोला था कि लास्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे why did India adopt a parliamentary system of government. तो हम इंडियंस ने क्यों इस पार्लियामेंट्री सिस्टम को अडॉप्ट किया, क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम या से पहले, पहले यानी कि जब ब्रिटिशर्स आए थे वो, वो हम पे जो पार्लियामेंट्री सिस्टम से राज करते थे, उससे पहले हमारे इंडिया में प्रिंसली रूल चलता था, यानी कि राजा महाराजाओं का रूल चलता था, क्योंकि राजा महाराजा ही स्टेट को संभालते थे, अलग-अलग जगहों को संभालते थे, अलग-अलग जगहों, स्टेट, अ, राज्य और पूरे इंडिया के राजा महाराजा होते थे जो पूरे हमारे इंडिया के सिस्टम को संभालते थे। लेकिन, अ, पार्लियामेंट्री सिस्टम को अच्छे से देखने के बाद हमें ये पता चला कि ये एक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव सिस्टम है जिससे हम आम जनता के अपलिफ्टमेंट में काम कर सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि मेन रीज़न क्या थे कि इंडिया ने पार्लियामेंट्री सिस्टम को ही अडॉप्ट किया।
India adopted the parliamentary system of government for several reason. बहुत सारे रीज़न है हमारे इंडिया के इसे अडॉप्ट करने के। The development of parliamentary institution started during the British rule. तो अभी हमारे इंडिया का जो पार्लियामेंट्री इंस्टीट्यूशन है ये अंग्रेज़ों के राज के टाइम से ही, यानी साल 1947 से पहले ही ये बनना शुरू हो गए थे। The British rulers governed in accordance with this system. तो जो ब्रिटिश, मैंने आपको पहले ही बता दिया था इस लेक्चर के शुरू में कि ब्रिटिशर्स जो थे वो हमारे ऊपर पार्लियामेंट्री सिस्टम से ही हम, हम, हमारे ऊपर राज करते थे। The parliamentary system of government in India is also in a way a product of the freedom movement. तो अभी हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ये बना कैसे, ये प्रोडक्ट था हमारे फ्रीडम का। तो देखो, अगर इंडिया को कभी भी ब्रिटिशर्स से आज़ादी नहीं मिलती तो हमारा इंडिया का पार्लियामेंट्री सिस्टम भी कभी नहीं बनता और हमेशा ब्रिटिशर्स ही हमारे ऊपर राज करते। इसीलिए यहाँ पे कहा गया है कि ये प्रोडक्ट किसका है, हमारे फ्रीडम मूवमेंट का प्रोडक्ट है, यानी कि हमारी आज़ादी की लड़ाई का ये एक प्रोडक्ट है। Indians were familiar to this system of government, क्योंकि और हाँ एक और रीज़न है हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम को अडॉप्ट करने का कि जो इंडिया, हमारे इंडिया की जो जनता थी आज़ादी से पहले भी वो यही पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर थी और आज़ादी के बाद भी अगर यही पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो होगा तो हम इंडियंस को थोड़ा कन्वीनियंस होगी। मतलब क्योंकि पहले भी हम इसी सिस्टम में थे, बाद में भी अगर इसी सिस्टम में होंगे तो हमें ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। Many discussions took place in the constituent assembly over the system of government. तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, यानी कि वो जगह जहाँ पे सारे कॉन्स्टिट्यूशन के हमारे जो मेंबर्स थे वो असेंबल होके डिस्कशंस कर रहे थे, तो इसी मुद्दे पर बहुत ज़्यादा चर्चा की थी उन्होंने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाते वक्त। The framers of the constitution made few changes in the parliamentary system to suit the Indian situation. तो देखो, जो हमारे फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, तो मेन तो हमारे जो फ्रेमर है कॉन्स्टिट्यूशन के वो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर है, लेकिन उनके साथ और भी बहुत लोग थे जिन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में अपना योगदान दिया है। तो अभी जब ये हमारे जो मेंबर्स थे कॉन्स्टिट्यूशन के, जब ये कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम कर रहे थे तो इन्होंने पूरा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम था वो तो ब्रिटिशर्स से इन्होंने अडॉप्ट किया, लेकिन उसमें कुछ कुछ फ्यू नेसेसरी चेंजेस किए ताकि वो हम इंडियंस को सूट कर सके। देखो, क्योंकि ब्रिटिशर्स अलग लोग हैं, हम इंडियंस अलग लोग हैं, उनका रहने का तरीका अलग है, हमारे रहने का तरीका अलग है, हमारे पास कई सारे रीति रिवाज है, हमारे कंट्री में बहुत सारे अलग अलग जाति के धर्म के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं। इसीलिए जो ब्रिटिशर्स में फॉलो होता है ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो हमें भी फॉलो, हमारे साथ भी वो एकदम सही से काम करे वो सिस्टम। इसीलिए उन फ्रेमर्स ने कुछ कुछ नेसेसरी चेंजेस ला दी हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम में, ब्रिटिशर्स के पार्लियामेंट्री सिस्टम में, और उसे इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया। Discussion and deliberation are an integral part of the parliamentary form of government. तो देखो, बहुत सारे राय मशवरा और चर्चा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। यानी कि डिस्कशंस तो आपको मतलब पता ही है कि डिस्कस करना, डेलिब्रेशन भी डिस्कशन का ही एक मीनिंग है। अगर आप बहुत ज़्यादा गंभीर मामलों पर और बहुत ज़्यादा फोकस के साथ अगर आप किसी भी चीज़ पर डिस्कशन करते हो एक फॉर्मल यानी कि एक ऊँचे लेवल पे, तो उसको आप बोलोगे डेलिब्रेशन। डिस्कशन जो आम लोग करते हैं और डेलिब्रेशन जो हाई लेवल के लोग करते हैं। तो ये हमारे पार्लियामेंट्री फॉर्म का बहुत ज़्यादा ज़रूरी हिस्सा है। क्यों ज़रूरी हिस्सा है? क्योंकि इन्हीं डिस्कशन और डेलिब्रेशन के थ्रू जो पॉलिटिशियंस होंगे यानी कि हमारे रिप्रेजेंटेटिव होंगे जिन्हें हमने इलेक्ट किया है, वो हमारे वेलफेयर के बारे में सोच सकते हैं, हमारी डेवलपमेंट, हमारे देश के डेवलपमेंट और गरीबों के अपलिफ्टमेंट के बारे में इन्हीं डिस्कशन और डेलिब्रेशन के थ्रू आगे बढ़ सकते हैं। Question related to public welfare are discussed in the legislature. तो लेजिस्लेचर मैंने आपको पहले पिछले लेक्चर्स में बताया था कि लेजिस्लेचर मतलब वो ग्रुप ऑफ पीपल जो रूल्स, लॉज और रेगुलेशंस को पास करता है। हाँ, तो यही मैंने आपको बताया कि पब्लिक वेलफेयर से रिलेटेड चीज़ों को डिस्कस किया जाता है लेजिस्लेचर में। Member from the opposition party also take part in this discussion. तो आपने कभी भी अगर आ, ये न्यूज़ पे अगर आपने कभी भी हमारे इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम की डिबेट्स देखी होगी तो आपने ये ज़रूर देखा होगा कि रूलिंग पार्टी तो रहती है, उसके साथ साथ अपोजिशन पार्टी के जो नेता होते हैं वो भी अपने मुद्दों को सामने रखते हैं। यानी कि मान लो अभी बीजेपी रूलिंग पार्टी है, तो जब भी आपको न्यूज़ में दिखाया जाता है कि बीजेपी का कोई नेता उसमें कोई अपनी स्पीच दे रहा है, तो उसके बाद जो अपोजिशन नेता होते हैं यानी कि कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, ऐसे बहुत सारे अपोजिट पार्टी के नेता भी आकर अपने मुद्दों को सामने रखते हैं और अपने व्यूज़ को सामने रखते हैं। अपोजिशन पार्टी में support the government wherever appropriate. तो ऐसा नहीं है कि जो अपोजिशन पार्टी है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के हर रूल रेगुलेशन का अपोज करे। अगर वो रेगुलेशन अच्छा है तो वो उसे सपोर्ट भी कर सकती है। अगर जो गवर्नमेंट रूल पास कर रही है वो लोगों के लिए अच्छा है और उनके लिए भी अच्छा है तो वो उसे ज़रूर से अप्रोप्रिएट तरीके से उसे सपोर्ट भी करेंगे। Point at the shortcoming in policies and laws, तो ये वो भी बताएँगे कि इनके जो रूल्स, लॉज, रेगुलेशन और पॉलिसी जो ये पास कर रहे हैं उसमें कमी क्या क्या है। Put up studied arguments and question, तो ये एकदम डिटेल तरीके से स्टडी करके इनके इन्हीं नए पॉलिसीज और लॉ में जो लूप्स होंगे या कमियां होंगी उन्हें बताएँगे। तो अभी ये जो डिस्कशन है helps the legislature to make proper laws. तो अभी ये जो डिस्कशन अलग-अलग तरीके के जो अपोजिशन पार्टी सामने रखती है रूलिंग पार्टी के, तो ये उन्हें बहुत हेल्प करता है रूलिंग पार्टी को, ताकि वो लोगों के वेलफेयर के लिए और अच्छे से काम कर सके। प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, तो अभी हम देखते हैं प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या है जो कि यूएसए में फॉलो होता है। Presidential system of government can be said to be another important system of government. ये uh, दो टाइप के जो गवर्नमेंट होते हैं ये दूसरे टाइप का बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है हमारी गवर्नमेंट का। This type of system exist in country such as United States. तो ये यूएस जैसी कंट्रीज में होता है, एग्जिस्ट करता है। The system is different from parliamentary form. तो अब ये पार्लियामेंट्री फॉर्म में किस तरीके से डिफर करता है वो भी हम पढ़ेंगे। The system in which executive is independent of legislature and as the head of the state the president is directly elected by the people is known as presidential system of government. तो अभी यहाँ पे क्या कहा गया है कि ये हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम से अलग क्यों है? क्योंकि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर एक दूसरे के इंडिपेंडेंट है, कोई किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करता। या, या ऐसा नहीं है कि लेजिस्लेचर के मेंबर्स को एग्जीक्यूटिव इलेक्ट करे या फिर एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स को लेजिस्लेचर इलेक्ट करे। क्योंकि हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में हम आम जनता जो होते हैं वो लेजिस्लेचर के मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं और जो पार्टी को वोट मेजॉरिटी में मिला, जो पार्टी ने सरकार बनाया, वही पार्टी अपने ही ये पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स को अपॉइंट करेगी एज एग्जीक्यूटिव मेंबर्स, ठीक है। लेकिन जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है उसमें लेजिस्लेचर भी और एग्जीक्यूटिव भी दोनों को ही आम जनता ही इलेक्ट करती है। और हमने ये भी देखा था कि लेजिस्लेचर जो होता है वो पूरे तरीके से एग्जीक्यूटिव पर डिपेंड होता है, लेकिन देखो यहाँ पे लिखा गया है कि ये दोनों एक दूसरे के इंडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि लेजिस्लेचर इसको कंट्रोल नहीं कर सकता और एग्जीक्यूटिव इसे कंट्रोल नहीं कर सकता। Though the three organs are independent from each other, there are enough connection between them. तो यहाँ पे क्या लिखा गया, भले ही ये, ये तीनों एक दूसरे के इंडिपेंडेंट है, यानी कि जो प्रेसिडेंट है, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, भले ही ये तीनों एक दूसरे के इंडिपेंडेंट है, लेकिन ये तीनों के इनफ इंटरकनेक्शन है। हाँ, तो ये दोनों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहना ही पड़ेगा, क्योंकि जब अगर ये एक तीनों से एकदम तीनों से एकदम डिसकनेक्ट हो जाएँगे तो जनता के वेलफेयर में जो रूल्स पास करना है उसमें इन्हें थोड़ी कमियां महसूस हो सकती है। To work in harmony and coordination. तो देखो आप इन, इन तीनों को एक दूसरे के साथ हार्मनी और कोऑर्डिनेशन में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये एक दूसरे के साथ सही से नहीं रहेंगे तो हमारे देश की हालत भी सही नहीं होगी। The United State of America has adopted the presidential system of government. तो अभी जो यूएस है इसने इसीलिए प्रेसिडेंशियल स्टेट और प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को अडॉप्ट किया है। अब उसके रीज़न क्या है हम यहाँ पे देखने वाले फीचर्स में। Following are some features of this system of government. In a presidential form of government, the legislature and executive are not directly dependent on each other. तो देखो यहाँ पे हमने देखा पार्लियामेंट्री सिस्टम में तो जो लेजिस्लेचर होता है वो एग्जीक्यूटिव पे डिपेंड करता है, लेकिन प्रेसिडेंशियल सिस्टम में दोनों एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करते हैं। The houses of legislature and president are directly elected by the people. तो देखो जो लेजिस्लेचर और जो, जो प्रेसिडेंट है वो सीधे सीधे आम जनता इलेक्ट करती है, और प्रेसिडेंट जो होता है वो एग्जीक्यूटिव हेड होता है और उसके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है। तो देखो हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या देखा था कि लेजिस्लेचर को आम जनता, जो लेजिस्लेचर के मेंबर होते हैं उन्हें आम जनता इलेक्ट करती है। लेजिस्लेचर का हेड प्राइम मिनिस्टर होता है और प्राइम मिनिस्टर के पास सारी पावर होती है। लेकिन प्रेसिडेंशियल सिस्टम में लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के मेंबर दोनों को ही आम जनता इलेक्ट करती है और एग्जीक्यूटिव का जो हेड होता है, यानी कि एग्जीक्यूटिव का हेड जो प्रेसिडेंट होता है, उसके पास सबसे ज़्यादा पावर्स होती है। देखो जैसे हमारे इंडिया में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के पास बहुत ज़्यादा पावर्स है, वैसे ही अमेरिका में जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है उनके पास बहुत ज़्यादा पावर है। इंडिया के प्रेसिडेंट के पास उतनी पावर नहीं है जितनी अमेरिका के प्रेसिडेंट के पास है। और वही अगर आप देखोगे तो अमेरिका के प्राइम मिनिस्टर के पास उतनी पावर नहीं है जितनी पावर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के पास है।
In spite of such a structure the legislature and executive keep a check on each other. देखो, भले ही ये दोनों एक दूसरे के इंडिपेंडेंट काम करते हैं लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, लेकिन ये एक दूसरे के कामों पे नज़र ज़रूर रखते हैं कि ये एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर पे नज़र गया कि रखेगा कि ये कोई गलत काम ना करे, और लेजिस्लेचर भी इस पे नज़र रखेगा कि ये कोई ऐसा गलत काम ना करे जिससे आम जनता को नुकसान हो। This mutual control over each other can lead to a responsible government. तो अभी ये जो कंट्रोल एक दूसरे पे जो ये रखते हैं, ये एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट साबित हो सकती है, क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे पे ऐसा नज़र रखेंगे कि इन दोनों को ही एक दूसरे के खिलाफ या जनता के खिलाफ काम करने का मौका ही नहीं मिले। Apart from the parliamentary and the presidential system of government, there are other forms of government system that are followed in France, Switzerland, Germany, etc. तो देखो, अभी हमारे जो दो मेन तरीके के जो गवर्नमेंट सिस्टम होते हैं वो होते हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम और प्रेसिडेंशियल सिस्टम। अब इनसे अलग कुछ गवर्नमेंट के सिस्टम्स भी होते हैं जो फ्रांस, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी और ऐसे अलग-अलग देशों में अलग-अलग सिस्टम्स को फॉलो किया जाता है। Several countries owing to their unique circumstances has, have evolved different type of system. तो देखो, जैसे हमारी इंडिया में जो पार्लियामेंट्री सिस्टम था, ब्रिटिशर्स के द्वारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम बनाया गया था, उसमें हमने बहुत सारे चेंजेस छोटे-मोटे और कुछ मेजर चेंजेस भी हमने किया है ताकि वो हमारी कंट्री को अडॉप्ट करे। तो सेम वही तरीके से बहुत सारी अलग-अलग कंट्रियों ने इस प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्री सिस्टम में बहुत सारे चेंजेस लाए अपनी कंट्री के हिसाब से, ताकि वो उनकी कंट्री के लोगों के हिसाब से सूट हो। ठीक है, in next chapter we will study the structure, working and role of Indian parliament. तो देखो, यहाँ पे हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन ले लिया कि हमारे इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम का इंट्रोडक्शन क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या रही है और इसमें कितने लोग कैसे क्या काम करते हैं। तो अगले चैप्टर में हम देखने वाले हैं कि हमारे इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम का स्ट्रक्चर क्या है, ये कैसे काम करता है और इसका रोल क्या है हम इंडियन सिटीजन्स के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। मैंने इस पूरे चैप्टर में जो इंट्रोडक्शन चैप्टर था उसमें आपको बहुत सारी अच्छी एक्स्ट्रा बातें भी बता दी जिससे आपकी नॉलेज थोड़ी अच्छी हो जाए, क्योंकि अगले चैप्टर्स में आपको यही नॉलेज लगने वाली है। ठीक है, तो मेरे साइड से मैंने आपको ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इजी वे में एक्सप्लेन कर लिया। अब अच्छे से आप दोनों लेक्चर्स देख लो और उसके क्वेश्चन आंसर्स भी प्रैक्टिस कर लो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.